हेलो फ्रेंड, आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं छोले की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी आप पूड़ी, पराठा और चावल के साथ खा सकते हैं। इससे पहले जो भाई बहन हमारे चैनल पर नए और पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और हमें कमेंट करके बताएँ कि हमारी सब्ज़ी किस तरह बनी हुई है। चलिए चलते हैं और सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं 200 ग्राम छोले। छोले को मैंने शाम को फूलने के लिए रख दिया था। तो यहाँ हमारे छोले फूल कर तैयार हो गए हैं। तो इसको मैंने साफ़ करके कुकर में उबलने के लिए रख दिया है। इसमें मैंने डाल दिया कुछ गरम मसाले, तेज़ पत्ता और नमक। यहाँ मैंने एक चम्मच चाय डाल दी है साफ़ कपड़े में बाँध के, ताकि हमारे छोले का टेस्ट और कलर हलवाई जैसा आए। तो यहाँ मैं इसमें दो सीटी लगा दे रही हूँ। यहाँ दो सीटी हमारा छोला उबल के तैयार हो गया है। यहाँ पर मैंने कट किए हुए हैं प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, लाल मिर्च। इधर हमारा छोला भी उबल कर तैयार हो गया है। तो इस चाय को हम अलग निकाल के रख देंगे। और आप लोग देख सकते हैं छोला हमारा उबल के एकदम रेडी हो गया है। इसके बाद हम इसका पानी निकाल देंगे। तो यहाँ मैंने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला था, तो हमारा थोड़ा सा पानी निकला हुआ है छोले में। इसके बाद मैंने यहाँ कढ़ाई में डाल दिया है तेल। तेल हम अच्छे से गर्म हो जाने देंगे, तब तक हम इधर सूखे मसाले तैयार कर रहे हैं। यहाँ मैंने हल्दी, धनिया, गरम मसाला, काली मिर्च का पाउडर यूज़ किया हुआ है। तो इन सारी चीज़ों को मैंने पानी डाल के फुला दिया है। इधर मैंने तेल गरम होने के बाद इसमें डाल दिया जीरा, हींग। इसमें जो मैंने उबालने में तेज़ पत्ते का यूज़ किया था वही मैंने इसमें डाल दिए हुए हैं। यहाँ मैंने प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसको हम अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये हमारा तेल ना छोड़ दे मसाला।
तो यहाँ मैंने मसाले को पका लिया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने सूखे मसाले तैयार करके रखे हुए थे तो उनको मैंने यहाँ पर डाल दिया है। तो इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर मसाला हम जितना अच्छे से पकाएँगे, सब्ज़ी हमारी उतनी ही अच्छी बनके तैयार होने वाली है। इसके बाद मैंने डाल दिया यहाँ पर टमाटर का पेस्ट। तो इसको भी हम पकाएँगे जब तक कि हमारे मसाले से सौंधी सौंधी खुशबू आने लगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर डाली एक चम्मच कस्तूरी मेथी, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से पका लेंगे। तो ये हमारा मसाला पक के रेडी हो गया है। इसके बाद मैंने जो छोले उबाल के रखे हुए थे, उनको भी हम इन्हीं मसालों में डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ मैंने छोले को मसाले में अच्छे से मिला दिया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ मैंने पानी डाल दिया है। इसमें हम जो पानी मेरा छोला उबलने में निकला हुआ था, उसका भी मैंने इसी में यूज़ किया हुआ है। तो यहाँ हम खौल आ जाने देंगे। इसके बाद हम इसको ढक देंगे। यहाँ पर डाल दिया है नमक। सारी चीज़ों को डालने के बाद हमने सब्ज़ी को 10 मिनट के लिए ढक दिया था। तो यहाँ हमारी सब्ज़ी बनकर हो गई है तैयार। आप लोग देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी कितनी अच्छी बनी हुई है। इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।